Welcome दोस्तों, आज की वीडियो में आपको जानकारी मिलने वाली है बवासीर को ठीक करने वाली सबसे अच्छी दवाएँ कौन-कौन सी होती हैं, इन दवाइयों को आप किस प्रकार से ले सकते हैं, उनकी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो यहाँ पे अगर हम सबसे पहले बात करेंगे तो Piles यानी बवासीर। बवासीर होता क्या है, बवासीर होने के कारण क्या होते हैं, तो बवासीर जो कि एनल रीजन पे स्वेलिंग हो जाता है, वहाँ पे रेडनेस आने लगती है और वहाँ से हल्की फुल्की गठान जैसी महसूस होने लगती है और हल्की फुल्की वहाँ से ब्लीडिंग भी आने लगती है। ब्लीडिंग जो है वो इंटरनल भी हो सकती है और एक्सटर्नल भी हो सकती है और रेक्टल रीजन पे आपको बर्निंग सेंसेशन भी महसूस होता है, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जलन भी होने लगती है। अगर हम बात करें इसमें क्या-क्या मेनली सिम्टम्स दिखाई देते हैं जब ऐसी कंडीशन होती है, तो वहाँ पे पेनफुल लम्प्स मालूम पड़ते हैं, ईचिंग की प्रॉब्लम होती है, डिस्कम्फर्ट महसूस होता है, स्टूल का कलर जो होता है वो ब्लडी हो सकता है, सडन ब्लीडिंग हो सकती है। कभी-कभी कुछ केसेस में ये देखा गया है कि उस बंदे को अचानक से ब्लीडिंग आ जाती है। तो ये सारे सिम्टम्स जो है वो अपीयर होते हैं बवासीर में। अगर हम बात करें बवासीर होने के मुख्यतः कारण क्या-क्या हो सकते हैं, तो इसके अगर कारणों की बात करें तो इसके कई सारे कारण हो सकते हैं। जैसे कि आप स्पाइसी फूड खाते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, हाँ, या स्पाइसी कोई अदर व्यंजन खाते हैं, बाहर की फूड खाते हैं, तो उसकी वजह से हो सकता है। अगर आपको लंबे समय से अगर कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है यानी कब्ज बन रही हो तो उस कंडीशन पे ये प्रॉब्लम हो सकती है। अगर किसी को सीवियर डायरिया है तो उस कंडीशन पे ये प्रॉब्लम हो सकती है। अगर कोई बंदा ज़्यादा से अधिक बाहर को उठाता है तो उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। या तो वो बंदा क्या काम करे, अगर वो फोर्सफुल स्टूल को पास करता है यानी दम लगा के स्टूल को पास करता है तो उस कंडीशन पे भी उसको Piles होने के चांस होते हैं। ओवरवेट अगर किसी का भार ज़्यादा से अधिक है तो उस कंडीशन पे भी उसको कॉन्स्टिप यानी Piles की प्रॉब्लम हो सकती है। अगर हम बात करें कि बवासीर का ट्रीटमेंट किस प्रकार से डॉक्टर के द्वारा किया जाता है, तो यहाँ पे जो एंटीबायोटिक कैटेगरी है वो कई सारे ब्रॉड एंटीबायोटिक कैटेगरी होती है, आप लोग जानते ही होंगे। एंटीबायोटिक में जो सबसे ज़्यादा उपयोग की जाती है वो मॉक्सीकाइंड सीबी हुआ, गुडसेफ सीबी हुआ या अफ्लॉक्सिन हुआ, अदर कई सारी एंटीबायोटिक भी उपयोग की जाती है। तो जो इसमें सुपीरियर एंटीबायोटिक जैसे कि अफ्लॉक्सिन यानी मॉक्सीकाइंड सीबी हुआ, अफ्लॉक्सिन हुआ, या आप ले सकते हैं सीफोडॉक्सिम ले सकते हैं। तो इनमें से आप कोई भी एक एंटीबायोटिक ले सकते हैं दिन में दो से तीन बार, यानी आपको ये एंटीबायोटिक दिन में दो से तीन बार लेना चाहिए और लगभग आप इस एंटीबायोटिक को पाँच से सात दिन तक ले सकते हैं।
अदर ट्रीटमेंट की बात करें तो कुछ एन क्योंकि वहाँ पे दर्द भी होता है, जलन भी महसूस होती है, तो उस कंडीशन पे कई सारे एंटीबायोटिक मेडिसिन आती है जो कि आप लोगों ने जाना। अगर बात करें पेन किलर मेडिसिन यानी non steroidal anti inflammatory category की मेडिसिन, तो उसमें जो मुख्यतः उपयोग की जाती है जीरोडाल पी, जिसमें एसिक्लोफेनेक और पैरासीटामॉल पाया जाता है, या तो आइबुप्रोफेन जो कि आप इसको भी दे सकते हैं। तो इनमें से आप कोई एक मेडिसिन दे सकते हैं जिससे उस बंदे को जो जलन की प्रॉब्लम हो रही है यानी जो हल्की फुल्की दर्द हो रही हो, उस दर्द को रिलीफ देने के लिए इनमें से आप किसी एक मेडिसिन को दे सकते हैं। इस मेडिसिन को भी आप सुबह शाम खाना के खाने के बाद दे सकते हैं। अदर की बात करें तो कुछ ऐसी कंडीशन जिसमें क्या होता है, वो हैवी ब्लीडिंग भी होती है या थोड़ी मोड़ी ब्लीडिंग होती है, तो उस कंडीशन पे कुछ ब्लीडिंग स्टॉप करने वाली मेडिकेशन जैसे कि ट्रेनेक्सिमिक एसिड और एथेमसाइलेट और कई सारे मेडिसिन आते हैं। तो इनमें से आप कोई एक मेडिसिन उस बंदे को सुबह शाम दे सकते हैं अगर उसको ब्लीडिंग भी साथ साथ आ रही हो तो। अदर की बात करें तो क्या होता है कि अगर कॉन्स्टिपेशन की वजह से ये प्रॉब्लम हो रही हो तो वहाँ पे आप उसको क्रेमालेक्स, जिसमें सोडियम पीकोसल्फेट पाया जाता है, इस टेबलेट को आप उसको दे सकते हैं। रात के टाइम इस टेबलेट को आप दे सकते हैं, दिन के टाइम भी दे सकते हैं, लेकिन रात के टाइम जो है ये टेबलेट काफ़ी ज़्यादा सूटेबल होती है, तो एक टेबलेट इसको रात के टाइम दे सकते हैं। जैसे कि आपने डल्कोफ्लेक्स सुना होगा, डल्कोफ्लेक्स को भी कॉन्स्टिपेशन में काफ़ी ज़्यादा उपयोगी माना जाता है। नेक्स्ट कुछ अदर मेडिकेशन की बात करें तो एंटी एलर्जिक मेडिकेशन, जिसमें आप लीवोसेटर्जिन फाइव एम जी या टेन एम जी की एक टेबलेट दे सकते हैं, वो भी रात के टाइम दे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि जितनी भी एंटी एलर्जिक मेडिसिन होती है वो सेडेशन प्रोड्यूस करने लगती है। एलर्जी तो रोकती ही रोकती है, लेकिन सेडेशन भी प्रोड्यूस करने लगती है। तो आप खासकर ये ध्यान रखें कि जितने भी एंटी एलर्जिक मेडिसिन है उनको रात के टाइम ही लेना चाहिए। नेक्स्ट कुछ ट्रीटमेंट की बात करें तो जैसे कि आप कई सारे मार्केट में आपको हर्बल प्रोडक्ट मिलते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं पाइल्स की प्रॉब्लम को ट्रीट करने के लिए, जिसमें आता है लिग्नोकैन। लिग्नोकैन जिसको आप भली बात परिचित होंगे, लोकल एनेस्थेटिक मेडिकेशन है, जो कि आप अगर कहीं पे भी चोट लग जाए या बवासीर, जैसे यहाँ पे खासकर बवासीर की बात हो रही है तो उस स्थान पर यानी रेक्टल मार्ग पे आप इसको लगा सकते हैं, जिससे वहाँ पे जो जलन हो रही हो या दर्द हो रहा हो उससे छुटकारा मिल जाता है। आप उसको अर्सकाल की टैबलेट दे सकते हैं या तो पाइलेक्स की टैबलेट दे सकते हैं। तो इनमें से आप कोई एक टैबलेट दिया जा सकता है। Piles की क्रीम आती है जो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होती है Piles की प्रॉब्लम को ट्रीट करने के लिए। तो इनमें से आप जो भी ऑइंटमेंट या क्रीम यूज करना चाहते हैं कि इनमें से कोई एक उपयोग करिए और इनमें से कोई एक टेबलेट ले सकते हैं जिसमें पाइलेक्स हुआ या अर्सकल्प हुआ, तो इनमें से कोई एक लिया जा सकता है। और इस मेडिसिन को आप सुबह शाम दोपहर तीनों टाइम ले सकते हैं। अगर फिर भी नहीं ठीक हो रही है आपकी बवासीर तो उस कंडीशन पे आपको सर्जरी करवाने की आवश्यकता पड़ती है, तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। I hope दोस्तों ये जानकारी आप लोगों को पसंद आई हो। अगर ये जानकारी आप लोगों को पसंद आई हो तो हमारे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक का बटन भी आप दबा दीजिए, जिससे क्या होता है हमको मोटिवेशन मिलता है जब आप लाइक करते हैं। अगर ऐसे वीडियो और चाहिए तो हमें कमेंट करते रहिए दोस्तों, और आपकी नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे होनी चाहिए वो भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you दोस्तों।